मैं हूं आलिया और आप देख रहे हैं Breaking Barriers with Aaliya Shah. Welcome to my show. आज FATF का फैसला, पाकिस्तान को Grey List में रहना था या निकल जाना था, फैसला हो गया। FATF ने फैसला किया है कि पाकिस्तान को Grey List में ही रखा जाए, पाकिस्तान Grey List में ही रहेगा, Grey List से पाकिस्तान नहीं निकल पाया। इसके बावजूद कि पाकिस्तान ने 27 में से 26 पॉइंट्स हासिल किए, यानी 27 ऐसे स्टेप्स थे, ऐसे इकदामात थे जो पाकिस्तान को करने के लिए कहे गए थे, जिसमें से पाकिस्तान ने 26 टारगेट्स अचीव कर लिए थे, लेकिन फिर भी वो एक Grey List में ही मौजूद रहेगा। एक बड़ी खबर ये, इसके ऊपर हम बात करेंगे, क्या वजह हुई, क्यों ऐसा हुआ। इसके साथ एक और अहम खबर, आज के दिन जबकि ये फ़ैसला आना था, FATF का फ़ैसला हमें सुनाया जाना था Grey List के हवाले से, उसी दिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया ट्विटर पर टॉप ट्रेंड जो चीज़ बनी हुई थी वो थी तालिबान हमारे Guardians हैं, Taliban are our Guardians. एक ऐसे दिन जब पाकिस्तान के हक़ में या ख़िलाफ़ इतना बड़ा फ़ैसला आने वाला हो, उस दिन इस तरह का ट्रेंड, टॉप ट्रेंड बनना जिस पे 12, 15, 20 हज़ार से ज़्यादा ट्वीट्स हो चुकी हैं, इसके क्या मानी हैं, ये कितना मानी खेज़ है, इसका क्या मतलब है, इस पे बात करेंगे। पहले ज़रा फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स 1989 से मेरा ख्याल है कि ये काम कर रहे हैं और इनका काम ये है कि पूरी दुनिया में ये ऐसे तमाम कंट्रीज़ जहाँ पर दहशतगर्दी है, जहाँ पर मनी लॉन्ड्रिंग है, जहाँ पर पैसा बाहर जाता है गलत तरीक़ों से और जराइम होते हैं, उनको, उन तमाम कंट्रीज़ को ये टास्क देते हैं, टारगेट देते हैं कि आपने इकदामात करने हैं इन चीज़ों के ख़िलाफ़, और इकदामात करने के लिए कुछ टाइम दिया जाता है और फिर आपको वो टारगेट्स अचीव करना होते हैं, वरना आप Grey List में और ग्रे से फिर आप ब्लैक लिस्ट में कहीं पे भी जा सकते हैं और फिर आप पर सैंक्शंस भी लग सकती हैं। ये है इनका काम। पाकिस्तान कुछ अरसे से Grey List में ही मौजूद है। पाकिस्तान का साथ देने वाले कंट्रीज़ में जो हेल्प आउट कर, कर रहे हैं पाकिस्तान को इसमें से निकलने के लिए, वो चाइना और मलेशिया और टर्की हैं। जबकि इसके अलावा फ्रांस के बारे में भी कहा जाता है कि फ्रांस भी पाकिस्तान को हेल्प आउट कर रहा है इस Grey List से निकलने के लिए। पाकिस्तान को जो टास्क दिए गए थे करने के लिए वो ये था कि मनी लॉन्ड्रिंग और पाकिस्तान में जो दहशतगर्द और दहशतगर्दी है उसके ख़िलाफ़ इकदामात किए जाए और इनको कम किया जाए और ख़त्म किया जाए। पाकिस्तान ने इस सिलसिले में बहुत से कवानीन मुतारिफ़ करवाए अपने मुल्क में, बहुत लेजिस्लेशन की गई, मनी लॉन्ड्रिंग के ख़िलाफ़ बड़े बड़े इकदामात किए गए, लोगों को पकड़ा गया, तरीके ऐसे बनाए गए कि ऐसा ना हो सके, कई दहशतगर्द तंजीमों पर कलअदम उनको करार दिया गया, उनको बैन किया गया, जिसमें कि आप जानते हैं जमातुद्दावा और हाफिज़ सईद भी मौजूद हैं उसी में। और ये तमाम इकदामात जो हैं किए गए। अब ज़ाहिर है कि ऐसा कंट्री जो कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ वॉर ऑन टेरर कर रहा है और इसके ख़िलाफ़ जंग लड़ रहा है कई डेकेड से, जहाँ पर बहुत ज़्यादा दहशतगर्दी है, वहाँ पर इन इकदामात को पूरे तरीके से 26 कर लेना भी बड़ी बात है। लेकिन इम्प्लीमेंटेशन क्या सब पर हुई? इसकी वजह यह है कि ज़ाहिर है कि बाहर भी सबको दिखता है और ये सवाल उठाए जाते हैं कि अगर ऐसी तंजीमें कलअदम करार दे दी गई हैं तो उनके जो लीडर्स हैं वो अभी भी काम क्यों करते हुए नज़र आ रहे हैं, अभी भी स्टेटमेंट्स जारी करते हुए क्यों नज़र आ रहे हैं, सोशल मीडिया पे इतना एक्टिव कैसे हैं, चंदे कैसे जमा करें, ये सब सवाल जो हैं वो तब भी उठते हैं। इसके अलावा क्या हमें अपने गरेबान में भी थोड़ा सा झांकने की ज़रूरत है कि जब हमारे फॉरेन मिनिस्टर से पूछा जाता है कि बिन लादेन दहशतगर्द हैं या वो मार्टर हैं, तो उनको कोई जवाब बन नहीं पड़ता, वो चुप हो जाते हैं, वो खामोश हो जाते हैं और उनको एक चुप लग जाती है और वो सोचते हैं कि वो इसका क्या जवाब दें। ये फुटेज पूरी दुनिया में चली है, उसके बाद आप बेशक जो मर्ज़ी कह लें। ऐसा तो हुआ, हम अभी तक ये तय नहीं कर पाए कि कौन दहशतगर्द है और कौन दहशतगर्द नहीं है। जो आप वजूहात ढूंढ रहे हैं, जो आप सोशल मीडिया पे और मीडिया पे ये बहस कर रहे हैं कि वेस्ट ने हमारे साथ दुश्मनी की है, उन्होंने जानबूझकर ऐसा किया है, तो इसका मतलब एक तो ये हो सकता है कि देखिए वो सब हमारे दुश्मन हैं और हम पूरी दुनिया हमारे पाकिस्तान के ख़िलाफ़, हमारे ख़िलाफ़ मिलकर काम करती है और सिर्फ हमें टारगेट पे उन्होंने रखा हुआ है। मैं समझ नहीं सकती कि यहाँ पर कौन से इतने बड़े ख़जाने मौजूद हैं या हम हम क्यों इतने अहम हैं कि वो सब मिलकर हमारे ख़िलाफ़ ऐसी साजिशें करेंगे, सिर्फ एक कंट्री के ख़िलाफ़, तमाम सुपर पावर्स और तमाम लोग। और एक तो ये जो बहस चल रही है, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि या तो ये सोच लीजिए कि हम बहुत अच्छे, बाकी पूरी दुनिया ख़राब, और फिर आप अपने कवानीन अलग से बना लीजिए, दुनिया से कट जाइए, उन्हें कह दीजिए हम आपका कोई रूल नहीं मानते, हम आपका कोई असूल नहीं मानते, हम आपसे एड नहीं लेंगे, हम आपसे कर्जा नहीं लेंगे, हमें आपकी ज़रूरत नहीं है, हम खुद अपना करेंगे क्योंकि आप हमारे दुश्मन हैं। एक तरीक़ाकार ये है, ठीक है। और दूसरा तरीक़ाकार ये है कि आप ज़रा देखिए कि आपने पास्ट से लेकर अब तक किया क्या है। आज जो जिस जिनके हक़ में आप ट्रेंड बना रहे हैं वो वो लोग हैं जिनको आप अपने Guardians कह रहे हैं, वो वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान में सत्तर हज़ार से ज़ायद लोगों को मार दिया, मौत के घाट उतार दिया, और पच्चीस तीस हज़ार से ज़ायद फ़ौजी जवानों को, जिन्होंने आपके लोगों को जगह जगह हर रोज़ बम धमाके कर कर के मारा, खून के आंसू रुलाया, जिन्होंने फ़ौजियों की गर्दनें काटी, जिन्होंने ए पी एस सानिहा जो हुआ वहाँ के Taliban और यहाँ के इतनी दहशतगर्दी जिन्होंने आपकी हमारे साथ की, उनको हम अपना बाप कह रहे हैं, उनको हम अपना इस वक्त गार्डियन करार दे रहे हैं। क्या आपको ये लगता है, क्या हमें ये लगता है कि ये सब चीज़ें बाहर नहीं जाती, उनको समझ में नहीं आती? जब हम ये नहीं बोल पाते कि हमारा दुश्मन कौन है, दहशतगर्द कौन है, तो आपके ख्याल में कि ये माइंडसेट बाहर सबको नज़र नहीं आता, पता नहीं चलता?
अपने अंदर रहने वाले, जो आपके अंदर रहने वाले ऐसी सोच के हैं जो समझते हैं कि एक प्रोग्रेसिव नैरेटिव आगे लेकर चलना चाहिए। हम इतनी मार खा चुके, हम इतना जुल्म बर्दाश्त कर चुके अपने ऊपर इस दहशतगर्दी की बिना पर, इसके बावजूद अभी तक हमें ये समझ में नहीं आई कि हमारा दुश्मन कौन है और दोस्त कौन है। हमें ये समझ में नहीं आया कि कौन दहशतगर्द है जिसने हमारे साथ ये कुछ किया, या हमारा दुश्मन वो है जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स में एक पॉइंट कम होने की वजह से हमें कहता है कि नहीं तुम्हें ये पूरा करने पड़ेंगे। कौन है? या तो वो पूरी दुनिया हमारी दुश्मन है या फिर ये दहशतगर्द हमारे दुश्मन है। इसमें हमें तफरीक करनी पड़ेगी, हमें देखना पड़ेगा। बाकी बहस इस पे बहुत हो सकती है, आप कुछ भी कह लीजिए कि किस बात की वजह से, कि जिस तरह हुकूमत की तरफ से शाह महमूद कुरैशी साहब का एक ये बयान आया कि जो भारत है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये कोशिशें कर रहा है कि उसको Grey List से ना निकलने दिया जाए, तो मसला ये है कि ये दोनों दुश्मन कंट्रीज़ एक दूसरे के दुश्मन देश हैं दोनों, और दोनों एक दूसरे के ख़िलाफ़ ऐसे काम करते रहते हैं। इसमें क्या किया जाता है? इसमें किया यह जाता है जिसकी लॉबिंग बेहतर होती है, जिसमें ज़्यादा ताकत होती है, जिसमें ज़्यादा तालीम होती है, जो ज़्यादा तालीम याफ्ता होता है, जो टेक्नोलॉजी में आगे होता है, जो साइंस में आगे होता है, जिसकी इकॉनमी बेहतर होती है, उसके वो ज़्यादा सपोर्ट हासिल करता है पूरी दुनिया की दूसरे कंट्रीज़ की, वो आगे जाता है, उसकी बात लोग मानते हैं। जिसके पास ये सब चीज़ें नहीं होती उसकी बात नहीं मानी जाती। तो आप अपनी लॉगिंग लॉबिंग बेहतर कर लीजिए। हमें चाहिए हम अपनी लॉबिंग बेहतर करें, हमें चाहिए हम अपना तालीमी निज़ाम बेहतर करें, हमें चाहिए हम साइंस और टेक्नोलॉजी में आगे जाएं, हमें चाहिए हम अपनी इकॉनमी बेहतर करें, हम इतने स्ट्रांग हो जाएं कि हमारे ख़िलाफ़ कोई ऐसा कोई एक्शन ले ही ना सके। और अगर कोई लेने की कोशिश करे, कोई हमारे ख़िलाफ़ साजिश करे, तो हम उसको मुँह तोड़ जवाब दें अपनी लॉबिंग के ज़रिए, अपनी इन तमाम जो ताकतें हैं जो मैंने कही, इन पावर्स के ज़रिए। इसका तो तरीका यही है, वरना आप क्या कहेंगे? आप ज़्यादा से ज़्यादा रिक्वेस्ट कर सकते हैं, भाई हमारे ख़िलाफ़ ऐसा ना करो। और इस दौरान अभी कुछ महीने पहले पाकिस्तान जो की जो तहरीक लब्बैक जमात है, जिसको हमने कलअदम करार दिया और फिर हमने कलअदम से बाहर निकाल लिया और फिर हमने कलअदम करार दे दिया, अब मुझे पता नहीं अभी तक वो बैन है या नहीं है, उसने लाहौर में पूरे उस शहर में आग लगा के, पूरे मुल्क में आग लगा के जो कुछ पूरी दुनिया को दिखाया वो भी सबके सामने है। और उनके साथ जो है वो हम क्या कर पाए उनके साथ अभी तक? तो क्या आपके ख़्याल में ये पूरी दुनिया में सब नहीं गए? वो फ्रांस कंट्री, उसके ख़िलाफ़ उसके एम्बेसडर को निकालने के लिए जो कुछ हुआ यहाँ पर, और फिर उनकी प्रोडक्ट्स की बाइकआउट करने के लिए, इसके बावजूद आप क्या कर रहे हैं कि आप एक पॉपुलर नैरेटिव तो यही है कि आप कहें कि उन्होंने जानबूझ के ऐसा किया। अगर इसमें हमें सुकून मिलता है, हमें इत्मीनान मिलता है, हम समझते हैं कि ये करके और ये समझ के और अपनी जनरेशन्स को ये समझा के हम जीत जाएंगे और हम पाकि जो दुनिया है उसमें तरक्की करेगा पाकिस्तान, कोई मसला नहीं है तारीख तो तब तो आप ज़रूर ये नैरेटिव अपनाए रखिए, तब तो हमें कोई मसला नहीं है। आप ज़रूर कहते रहिए, हम कह रहे हैं जी उन्होंने दुश्मनी में किया, वो हैं ही हमारे बहुत बड़े दुश्मन और उन्होंने जानबूझ के ऐसा किया है क्योंकि वो पाकिस्तान को फलते फूलते नहीं देख सकते, क्योंकि पाकिस्तान एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री है और पाकिस्तान तरक्की की बुलंदियों पर है, वो चाह रहे हैं कि वो नीचे चले जाएँ, ठीक है। सुपर पावर्स की पाकिस्तान के साथ जो है वो लड़ाई इसलिए है कि वो अपने तमाम काम पीछे रखकर, सब चीज़ पीछे छोड़कर वो हमारे ख़िलाफ़ ये कुछ कर रहे होते हैं कि इनको Grey List से नहीं निकालना, इनके ख़िलाफ़ ये करना। और हम बहुत अमन पसंद मुल्क हैं, हमारे मुल्क में तो कुछ ख़राबी है ही नहीं, कोई ऐसी जमात ही नहीं है हमारे तो सब जो हैं वो दहशतगर्दी के हमें नाम से भी हम वाकिफ़ नहीं हैं। अगर हम इस तरह सोचते हैं और हम इसमें खुश हैं और आप समझते हैं कि इस तरह हम तरक्की कर सकते हैं तो ज़रूर रखिए। लेकिन अगर आप समझना चाहते हैं, आज ट्विटर पर आपके जो हमारे सबसे बड़े दुश्मन, जो सबसे बड़े दहशतगर्द हैं, उनके ख़िलाफ़ हम जो उनके हक़ में जो हम ट्रेंड चला रहे हैं और हम ये कह रहे हैं, यहाँ तक मैं देख रही थी कि क्या क्या लिखा जा रहा है ट्रेंड में, तो उसमें लिखा जा रहा था कि सुख का सांस जो है वो हमें आ रहा है, हम शुक्रगुजार हैं अपने खुदा के कि ये जो हैं हमारे Guardian हैं, ये आए हैं पावर में तो हमें, देखिए ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, मैं मानती हूँ कि पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान में अब जो हुकूमत आएगी Taliban की, उसके साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात रखने चाहिए, इससे कोई इनकार नहीं कर रहा, बिल्कुल ऐसे ही होनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान की सेफ्टी इसमें है। लेकिन इस वजह से कि वो इक़्तिदार में आने वाले हैं, आप कम अज़ कम ऐसा नैरेटिव तो ना अपनाएं जो आपके अपने बयानिए के ख़िलाफ़ चला जाए। हम जानते हैं कि उनके साथ ताल्लुकात रखना बहुत ज़रूरी है और पाकिस्तान की से पाकिस्तान और भारत इस वक्त यही कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ के जो Taliban हैं वहाँ पर, जिस तरह मैंने अपना जो कल का व्लॉग बनाया था, मैंने कहा बताया था इसमें कि भारत की जानिब से वहाँ पर दोहा में जो है वो मुलाकात हुई है, रिपोर्ट्स आ रही हैं Taliban से, और भारत भी कोशिश कर रहा है कि यहाँ पे नज़र आ रहा है जिस तरीके से ज़बरदस्त तरीके से वहाँ पे सरेंडर्स हुए हैं फोर्सेस की जानिब से, तो हुकूमत तो Taliban की होगी है वहाँ पर, तो ज़ाहिर है कि वहाँ से कितनी बड़ी दहशतगर्दी यहाँ पर होती है। तो हमने अगर अपने मुल्क में दहशतगर्दी दोनों मुल्कों ने रोकनी है तो इसका एक ही तरीका है कि एक बेहतर हुकूमत वहाँ पर बनवाई जाए और साथ में उन उनके साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे रखे जाएं ताकि वहाँ से कोई इस तरह के हमें प्रॉब्लम्स फेस ना करने पड़े। लेकिन दोस्ती का ताल्लुकात अच्छे रखने का तरीका ये नहीं है कि आप कहें कि आप हमारे Guardian हैं, आप हमारे बाप हैं। यही तो पूरी दुनिया कहती है कि वो हमारे बाप हैं और हम ये साबित कर रहे हैं, हम पूरी दुनिया को कह रहे हैं हाँ ठीक है ऐसा ही है। दोस्ती के ताल्लुकात के आप ये ट्रेंड चला सकते थे कि हम आपको welcome करते हैं या ये कि हम आपको एक स्ट्रॉन्ग और अच्छी हुकूमत के लिए जो है वो बेस्ट विशेस कहते हैं। आप इस तरह के ढेरों ढेर आप कोई भी नैरेटिव इख्तियार करते, लेकिन मैं तो समझ से बाला तर है कि इस तरह की यहाँ पे बातें होती हैं और उसके बाद उसको डिफेंड किया जाता है। तो FATF में अब कुछ और जो पॉइंट्स हैं वो भी पाकिस्तान को दिए गए हैं। अब सिर्फ पहले वाले पॉइंट से पूरे नहीं करने होंगे, बल्कि कुछ और मेरा ख्याल है कि उसमें डायरेक्शंस दी गई हैं, कुछ और उनको रिजर्वेशंस हैं, उन्होंने उन्होंने कहा है कि आप इसको भी करें। इसके बावजूद कि उन्होंने तारीफ़ की है, फिर भी पाकिस्तान को अभी इसके ऊपर काम करता रहना पड़ेगा। और वही एक बात कि अगर आपने Grey List से निकलना है तो सबसे पहले दो काम आपने करने हैं। सिर्फ दो काम मैं आपको करने को कह रही हूँ। एक ये कि आपको ये समझना होगा कि कौन दहशतगर्द है, कौन आपका दुश्मन है और कौन दहशतगर्द नहीं है और कौन आपका दुश्मन नहीं है। इसमें आपको तमीज़ करनी पड़ेगी और यही आपको अपनी जनरेशन्स को पढ़ाना होगा और बताना होगा, यही माइंडसेट बनाना पड़ेगा। आपको तरक्की करने के लिए तालीम, इकॉनमी और इस तरह की चीज़ों को और नैरेटिव, एक प्रोग्रेसिव माइंडसेट, इसको अपने मुल्क में लाना होगा। तब आपको किसी की मजाल नहीं होगी, किसी की जुर्रत नहीं होगी कि वो आपको Grey List में ला सके। फिर पूरी दुनिया आपकी दोस्त होगी, कोई भी दुश्मन नहीं होगा, अगर आप हम अपने लिए ये सब कुछ कर लें। कि एक तो हम ये जान लें कि कौन दहशतगर्द है और कौन दहशतगर्द नहीं, और अगर हम जानते हैं तो हम कहना भी सीख लें बरमला, और हम अपनी जनरेशन्स को भी बताएं कि कौन तुम्हारा दुश्मन है और कौन तुम्हारा दुश्मन नहीं है। हम ये बताएं कि जो दहशतगर्द है वो तुम्हारा दुश्मन है, पूरी दुनिया तुम्हारी दुश्मन नहीं है। दूसरा, हम अपनी तालीम, साइंस और टेक्नोलॉजी और इकॉनमी को बेहतर कर लें और इसमें तरक्की करें। हम मॉडर्न साइंस और मॉडर्न एजुकेशन को अपनाएं और अपनी जनरेशन्स को भी पढ़ाएं और बताएं। अगर हमने ये कर लिया तो किसी में पूरी दुनिया में इतनी जुर्रत नहीं, इतनी ताकत नहीं है कि वो हमें Grey List में रख सके। फिर हमें किसी की ज़रूरत नहीं होगी। और फिर देखिएगा सब हमारे दोस्त होंगे, हम किसी को ये नहीं कह रहे होंगे कि तुम हमारे दुश्मन हो, उसने दुश्मनी में हमारे साथ ऐसा किया। इसके लिए अगर हम खुद अपने लिए कुछ बेहतर सोच लें और अच्छा कर लें। इजाज़त दीजिए, दोबारा मुलाकात होगी आपसे।